दोस्तों एएमआई को लेके बहुत ही अच्छी खबर है। इस खबर को सुन के आपका जो मन है हरा भरा हो जाएगा। तो एएमयू के लिए, एएमआई के लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है। जितने भी लोग डिप्लोमा करके आप ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, आईटीआई करके डिप्लोमा करना चाहते हैं, बीटेक करके एमटेक करना चाहते हैं, उन सभी के लिए बहुत अच्छी खबर है। U P polytechnic, Bihar polytechnic, Delhi polytechnic, जितनी भी स्टेट के पॉलिटेक्निक हैं उनके लिए, हरियाणा, जितने भी स्टेट्स हैं, एएमयू में भी डिप्लोमा होता है, जामिया में भी डिप्लोमा होता है, दिल्ली टेक्निकल यूनिवर्सिटी में नहीं, दिल्ली स्किल यूनिवर्सिटी में भी डिप्लोमा होता है। पहले वो अलग से पूसा पॉलिटेक्निक के नाम से जाना जाता था। सब लोग चाहते हैं कि जो भी हम डिप्लोमा करें तो बीटेक कर ले, बीटेक कर रहे हैं तो एमटेक कर ले, आईटीआई कर ले तो डिप्लोमा बीटेक कर ले। तो डिस्टेंस मोड में कैसे हम अपना कोर्स को आगे बढ़ा सकते हैं, अपना करियर को आगे बढ़ा सकते हैं। एएमआई में एक केस हो गया था जो कि हाई कोर्ट में एक ऐसे आपको लगेगा, इंस्टीट्यूशन ऑफ इंडिया ने इसको शेयर भी किया था पब्लिकली कि delhi high court का बड़ा फैसला आया है, सबके लिए रिकॉग्नाइजेशन के लिए बहुत गुड न्यूज़ है। तो इस न्यूज़ को हम लोग अच्छे से समझते हैं। सबसे पहले एएमआई को आज भी देश की सबसे बड़ी संस्था है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन यानी यूपीएससी, जो कि आईएएस का आईपीएस का एग्जाम लेती है। ये आज के डेट में भी एएमआई को रिकॉग्नाइज कर रही है। आप देख सकते हैं बहुत सारे वैकेंसीज आते हैं यूपीएससी के और देश के अलग अलग सरकारी जॉब्स, प्राइवेट जॉब्स, जिसमें आपको एएमआई लिखा रहता है। स्पेशली सरकारी जॉब की बात कर रहा हूं क्योंकि प्राइवेट में तो सिर्फ बीटेक बीई लिखा रहता है, लेकिन सरकारी में पूरा डिटेल में नोटिफिकेशन होता है। तो आप देख सकते हैं हाल फिलहाल में यूपीएससी ने एक नोटिफिकेशन निकाला था सीनियर साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए। इसमें इन्होंने एएमआई को भी एलिजिबल माना था, लेकिन इसमें डेट लिखा था कि इकतीस पाँच दो हज़ार तेरह से पहले जिन्होंने एएमआई कर लिया है उसी को फायदा मिलेगा। तो ये नोटिस कब आया था ये चलिए देखते हैं। इसमें यहाँ पे देखिए एक पब्लिक नोटिस एआईसीटीई के द्वारा जारी की गई थी और इसमें बताया गया था कि एक छः दो हज़ार तेरह के बाद जितने भी लोग एडमिशन लेंगे उनकी वैल्यू नहीं होगी। इसमें एक पब्लिक नोटिस में एक लेटर का भी जिक्र था जिसका डेट था छः बारह दो हज़ार छः बारह दो हज़ार बारह। तो मैंने उस लेटर को भी लेके आया हूँ छः बारह दो हज़ार बारह। देख सकते हैं ऑफिस मेमोरेंडम में यहाँ भी लिखा है कि इकतीस पाँच दो हज़ार तेरह तक ही लोगों का डिग्री वैल्यू होगा, लेकिन आगे कब से एडमिशन होगा ये बहुत बड़ा सवाल है। इसलिए मैंने लिखा है एएमआई में एडमिशन कब से होगा। इसके लिए तो खुशी की खबर आ गई है। देखिए हाई कोर्ट का जो तारीख था, तारीख पे तारीख वाला, वो था सत्ताईस जुलाई दो हज़ार तेईस को। इसको बढ़ा के आगे कर दिया गया है। कहाँ कर दिया गया है? पहले सत्ताईस जुलाई को था, तो इस तारीख को एक नया तारीख मिला जिसको टाल करके तेईस फरवरी दो हज़ार चौबीस कर दिया गया। तो अभी आ गया है दो हज़ार चौबीस, ये महीना है जनवरी का, अगले महीना में ही इसको सुनवाई है हाई कोर्ट में। तो कितनी खुशी की बात है कि अगले महीने लगभग अप्रूवल मिल जाएगा। लगभग क्यों मिलेगा ये मेरा आशा है। आशा क्या है ये देख सकते हैं इस नोटिस में। दो हज़ार तेईस में अगस्त में ये नोटिस आया था। इस नोटिस में जिन्होंने डिप्लोमा करना चाह रहे थे आईटीआई के बाद, उनके लिए diploma programme for working professional launch हुआ था। जो लोग डिप्लोमा कर चुके हैं और डिप्लोमा करने के बाद बीटेक करना चाहते हैं उनके लिए B BTech programme for working professional launch हुआ। तो एआईसीटीई ने इसको अप्रूवल दिया। एआईसीटीई का लेटर हेड है, एआईसीटीई का आप यहाँ मेंबर सेक्रेटरी है राजीव कुमार जी। ये चौबीस अगस्त पिछले साल के ये नोटिस है। ये डिप्लोमा कोर्स का है, ये बीटेक कोर्स का, यानी डिप्लोमा बीटेक कोर्स ये Online part time distance mode में भी करवाई जा रही है, लेकिन डिपेंड करता है कि उसके लिए अप्रूवल ए आई सी टी के है या नहीं है, क्योंकि ऑनलाइन सिमुलेशन भी हो रहा है, बहुत सारे ऑनलाइन कोर्स हो रहे हैं वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए, तो वहाँ लैब जो है सिमुलेटेड टाइप का करवाई जा रही है, यानी ऑनलाइन लैब करवाई जा रही है। तो जब लैब होगा तो उसको इक्वली ट्रीट किया जाएगा जैसे रेगुलर कोर्स होगा। तो diploma program for working professional, B BTech program for working professional A I C T ने लॉन्च किया, ये आप दोनों सर्कुलर देख सकते हैं, इसलिए प्रूफ दिखाना बहुत जरूरी होता है। देखिए सबसे बड़ा अंतर क्या था ए एम आई में प्राइवेट में, वो भी मैं आपको बताया था कि ए एम आई के फीस तीन हज़ार, लैब के लिए सात हज़ार, सेक्शन बी के लिए चार हज़ार आठ सौ, प्रोजेक्ट वर्क के लिए तीन हज़ार। मोटा मोटी आप देखिए कि बीस हज़ार के अंदर सारा मामला सलट जाएगा, सारा मामला खत्म हो जाएगा, आपका ए एम आई की डिग्री बीस हज़ार के अंदर मिल जाएगा। लेकिन वही बात कीजिए, एक मैंने bits Pilani का एग्जांपल दिया है, ऐसा बहुत सारे वर्क इंटीग्रेटेड लर्निंग प्रोग्राम है, वेंकटेश्वरा यूनिवर्सिटी है, सर्वज्ञान है, बहुत सारे हैं। यहाँ सेमेस्टर ही सिक्सटी थ्री थाउजेंड का, कितना सेमेस्टर, एक सा, एक साल नहीं, एक सेमेस्टर का सिक्सटी थ्री थाउजेंड। तो आप डिफरेंस देख रहे हैं ना, इसलिए बच्चे ए एम आई पे ज़्यादा लोग के ए एम आई को लेके फीस के मामले में बहुत ज़्यादा इच्छुक है, क्योंकि ए एम आई ऐसी संस्था है कम फीस में का आपको अच्छा डिग्री देती थी, जिससे देश की सबसे बड़ी बड़ी संस्था इसको रिकॉग्नाइज आज भी करती है। तो कहने का मतलब है इस नोटिस से जाहिर होता है कि जब दो हज़ार तेईस में जितने भी इंस्टीट्यूशन है वर्किंग प्रोफेशनल के लिए खोल दी गई है दरवाजे डिप्लोमा और बी बीटेक के लिए, तो ये जो आपका हियरिंग है तेईस फरवरी को, तो तेईस फरवरी को भी मुझे लगता है, मुझे यकीन है कि जैसा ये नोटिस दोनों आया है, दो कोर्सेज बी बीटेक और डिप्लोमा लॉन्च हुआ है I T I और डिप्लोमा वाले के लिए, वैसे ही ए एम आई को कुछ कंडीशन, जो कंडीशन ये फुलफिल करेंगे, जो भी इंस्टीट्यूट ये कंडीशन फुलफिल करेंगे जो ये नोटिस में है, वही ए एम आई को फुलफिल करवाया जाएगा और इसको भी अप्रूवल दे दिया जाएगा। लेकिन फीस के मामले हो सकती है कुछ इजाफा हो, क्योंकि फीस नहीं बढ़ेगा तो फिर प्राइवेट में एडमिशन कौन लेगा, फीस के मामला है ना, तो प्राइवेट में कोई ना लेके सिर्फ यही लेगा। अब प्राइवेट वाले पास तो ज़्यादा करवाएंगे, इसमें पास होना थोड़ा मुश्किल था, तो हो सकता है कि टफनेस वही रहे, फीस थोड़ा सा इजाफा हो या आसपास हो, आसपास नहीं मतलब पिछले साल के रिस्पेक्ट, मतलब पहले जब दो हज़ार तेरह से पहले होते थे जितना फीस उतना ही आसपास रहे, लेकिन टफनेस बरकरार है, तो लोग इसको छोड़ के प्राइवेट से करेंगे जिनको समय नहीं मिलता पढ़ने का, जो गारंटी पास योजना चाहते हैं, तो वो लोग प्राइवेट में एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन मुझे उम्मीद है कि जो तेईस फरवरी को हियरिंग होगा, इस दोनों नोटिस का रेफरेंस लिया जाएगा, जिसमें अप्रूवल देने की बहुत ज़्यादा अच्छी खबर आएगी और ए एम आई रिकॉग्नाइज भी हो जाएगा और delhi high court का बहुत बड़ा फैसला आएगा तेईस फरवरी को। तो चौदह फरवरी को वैलेंटाइन डे मनाइएगा, उसके बाद तेईस को तैयार हो जाइएगा हियरिंग सुनने के लिए। मुझे उम्मीद है कि आपको ये खुशी भरी खबर मिली होगी इस बहुत ज़्यादा हेटफुल एरा में, जहां बहुत एक दूसरे से नफरत फैलता है, मारामारी चल रही है, रशिया यूक्रेन, गाजा इसराइल, हर जगह मारामारी चल रहा है, वहीं पे एक खुशी की खबर मिली होगी। वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। मिलते हैं ऐसी यूजफुल वीडियो में, तब तक you take good care of yourself. जय हिंद, जय ए एम आई।